पहली वीडियोस में हम इन सब टूल्स के बारे में जान चुके हैं। These are some basic sketching tools जो हम SolidWorks में 3D models को बनाने के लिए यूज़ करते हैं। इससे पहली वीडियोस में मैंने आपको ये सब टूल्स बता दिए हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको Convert Entities के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये सब टूल्स स्केचिंग के कुछ डिफ़ॉल्ट टूल्स ही यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको यहाँ पर और भी स्केचिंग टूल्स होते हैं जो SolidWorks में हम यूज़ करते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ से कस्टमाइजेशन में जाकर दिखा देता हूँ। जैसे आप कमांड में जाएंगे और यहाँ से स्केच, तो ये जो आप देख रहे हैं ये यहाँ पर सभी जितने भी SolidWorks में स्केचिंग में जो टूल्स यूज़ करते हैं वो सब आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो इनको हम यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने स्केच रिबन में लगा सकते हैं और यहाँ से इनको ऐसे ही यहाँ से हटा भी सकते हैं ड्रैग करके। आपको यहाँ से अपने माउस का जो लेफ़्ट बटन है उसे प्रेस करके रखना है और यहाँ से इसको ऐसे ड्रैग करके रख देना है। तो इन सब टूल्स के बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। आज इस वीडियो में मैं आपको Convert Entities के बारे में बताऊंगा। SolidWorks में Convert Entities का यूज़ हम बहुत सभी जब 3D model बनाएंगे तब काफ़ी जगह पर इसका यूज़ होता है। इसमें सबसे पहले हम एक प्लेन सिलेक्ट करते हैं, तो हम यहाँ पर एक रेक्टेंगल बनाएंगे और अब हम इसको, ये देखिए यहाँ पर फीचर टैब ओपन है। आपको कोई भी टैब यहाँ से अगर लेना है तो आप यहाँ पर टैब में जाएंगे और ऐसे इसको अनटिक करेंगे तो ये गायब हो जाएगा और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको शो हो जाएगा। इस फीचर यहाँ पर देख रहे हैं आप एक्सट्रूड बॉस। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये अभी तक हम केवल एक्स और वाई डायरेक्शन में ही 2D sketch बना रहे थे, अब ये जेड डायरेक्शन में भी दिख रहा होगा। तो जैसे मैं इस पर टिक करता हूँ तो देखिए एक बॉक्स टाइप बन चुका है। अब हम यहाँ पर अपने माउस का राइट क्लिक करेंगे और स्केच करेंगे, स्पेस बार दबाएंगे नॉर्मल टू करने के लिए और यहाँ पर एक सर्किल ड्रॉ कर लेते हैं।
अब आप यहाँ पर देख रहे हैं, अब मैं यहाँ से अपने कमांड से बाहर आ जाता हूँ। अब हम यहाँ पर Convert Entities का यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके बॉक्स के टॉप में ये सर्किल बना हुआ है। अब हमें ये यहाँ पर इसका प्रोजेक्शन जो है आइडेंटिकल सेम यहाँ पर लेके आना है, तो कन्वर्ट एंटिटी सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर इसको प्लेन को स्केच कर लेते हैं, उसके बाद Convert Entities. तो देखिए पूरा पूरा बॉक्स Convert Entities में बदल गया है। कंट्रोल जेड, हमें केवल ये सर्किल करना है तो इसको सर्किल को सिलेक्ट करेंगे और Convert Entities. तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सेम प्रोजेक्शन इस सर्किल का इसके बॉटम साइड में भी बन गया है। तो इसलिए ही हम Convert Entities का यूज़ करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट प्लेन्स या 3D model के एजेस पर हम किसी sketch या एजेस का जो प्रोजेक्शन लेने के लिए हम इस कमांड का यूज़ करते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने इस एज का जो इसका एज है इसको सिलेक्ट किया तो यहाँ पर भी इसका प्रोजेक्शन आपको दिखाई दे गया। तो इस चीज़ के लिए हम किसी भी एंटिटीज़ का प्रोजेक्शन किसी डिफरेंट डिफरेंट प्लेन या फेसेस पर लेने के लिए हम Convert Entities का यूज़ करते हैं।
इसका जो हम Convert Entities की एप्लीकेशन है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियोस में जब पार्ट बनाएंगे तब देखेंगे।